प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, टू डायमेंशनल मोशन में जो 31 ईयर वाले प्रॉब्लम थे उनको मैं डिस्कस करता था। ठीक है, ये फाइनल लेक्चर है इसमें 2D में। ठीक है, प्रीवियस जो दोनों लेक्चर है उसको आप देखे होंगे I hope, तो आपको एक आइडिया मिला होगा कि क्वेश्चन करते कैसे हैं और आपको देख के पता लगा होगा कि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आता है। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है आज का, ये कहता है कि एक ऑब्जेक्ट है जिसके पास ऑलरेडी mass है। ठीक है, एक ऑब्जेक्ट है जिसके पास ऑलरेडी mass है 3 kg, at rest में है। चलो मान लो एक ऑब्जेक्ट है जिसके पास कुछ mass है, इसके पास mass है, mass कितना है 3 kg, और वो क्या है, एट रेस्ट में है। ठीक है, रेस्ट में v equal to 0 है, t equal to 0 पे। अब इस पर एक फोर्स अप्लाई करते हैं हम तो एक्सेलेरेशन जनरेट हो जाएगा, लेकिन फोर्स वेक्टर में दिया है तो चलो एक्सेलेरेशन भी वेक्टर में ही निकाल लेते हैं हम। ठीक है, अप्लाइड ऑन the object और वेलोसिटी t time पे निकालना है, t is equal to 3 second बाद वेलोसिटी वेक्टर में कितना होगा। तो जो solution है वो जो कैलकुलेशन है वो मुझे वेक्टर में ही करना पड़ेगा, और ज़्यादा ऐसा नहीं है कि मैं वेक्टर में करूँगा तो मुझे ज़्यादा अच्छा होगा, नहीं तो एक तरीका ये भी है कि वेलोसिटी टू डायमेंशनल है, ऑप्शन देख के लग रहा है आई और जे, तो एक्स एक्सिस में वेलोसिटी निकालो, वाई एक्सिस में वेलोसिटी निकालो, फिर ऐसे कर लो, या तो एक ही साथ कर लो। ठीक है, तो एक ही साथ करने में ज़्यादा आसानी है। तो चलो, तो यहाँ से एक्सेलेरेशन आ जाएगा, acceleration is equal to force upon mass, that is the acceleration vector. तो फोर्स वेक्टर कितना बोलो, 6t square I cap plus 4t j cap, ठीक है, 4t j cap divided by mass कितना है, वो mass है 3 kg, time भी 3 kg। तो ये जो एक्सेलेरेशन वेक्टर मुझे दिखेगा, एक्सेलेरेशन वेक्टर में वो 2t square I cap plus 4/3 t j cap, that is the acceleration vector. ये इसका एक्सेलेरेशन वेक्टर आ गया, क्लियर है। अब हमें तो चाहिए वेलोसिटी, तो आपको पता होगा कि एक्सेलेरेशन से वेलोसिटी कैसे निकालते हैं वन डायमेंशनल मोशन या काइनेमेटिक्स में, इंटीग्रेशन करना पड़ता है भाई। एक्सेलेरेशन से वेलोसिटी, एक्सेलेरेशन से वेलोसिटी, नीचे से ऊपर जाएंगे, इंटीग्रेट करेंगे इसको, कहाँ से कहाँ लिमिट लगा के इंटीग्रेट करेंगे, t is equal to 0 to t is equal to 3 second तक। ठीक है, तो लिमिट एक्चुअली मैं एक्सेलेरेशन को लिख सकता हूँ dv by dt, और ये जो है वो 2t का square I cap plus 4/3 t j cap. ठीक है, तो ये तो इसका मतलब ये हुआ, इसको मैं दिखूंगा dv is equal to, तो वो मुझे मिलेगा 2t square I cap plus 4/3 t j cap, ठीक है, that is multiplied by dt, ठीक है। अब इसमें लिमिट लगा के, प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दें। जब टाइम जीरो था तो वेलोसिटी जीरो था, जब time t equal to 3 second हुआ तो वेलोसिटी भी हुआ, यही पूछा जा रहा है, ठीक है। तो अब इसी को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, ये हमें फाइनल solution देगा वेक्टर में, ठीक है। चलो तो इधर मिलेगा वेलोसिटी वेक्टर और इधर मिलेगा 2t, ठीक है, 2t square का integration t by 3 I cap, ठीक है, प्लस 4/3, ठीक है, और इसका इंटीग्रेशन t का इंटीग्रेशन t square by 2, और इसमें लिमिट रखूंगा 0 to 3। तो 0 to 3 जब मैं डालूंगा, समझना इसको, तो 0 उधर रखूंगा तो 0 ही हो जाएगा, तो 3 ही रख देते हैं इधर। तो जब मैं इसमें 3 रखूंगा तो मुझे मिलेगा 2/3 और 3 का स्क्वायर, ठीक है, 3 का 27 आई कैप, ठीक है, 27 i cap plus 4/3 और इधर भी 2 है और ये आ जाएगा 9, मतलब 2 को 2 को और ये आ जाएगा 3 और जे कैप, मतलब 6 जे कैप और ये आ जाएगा 9, 18 i cap, 18 i cap plus 6 j cap इसका फाइनल solution है, ठीक है। 18 i cap plus 6 j cap है, 18 i cap plus 6 j cap, 18 i cap मतलब ये हुआ कि हम लोगों का जो बी ऑप्शन है that is the